So guys iCoder blog तो बहुत मज़ेदार हो गया है, लेकिन अभी बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं। पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। Python manage dot P Y run server लिख दो। और उसके बाद क्या करो यहाँ पर? Python manage dot P Y run server लिखने के बाद अपने ब्लॉग को खोलो। अब यहाँ पर ये जो होम पेज है वो थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है। अब यहाँ पर अगर आप कोई आ, और चीज़ लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो। मैंने यहाँ पर लिखा है welcome to iCoder. यहाँ पर कोई टेक्स्ट लिख देंगे कि भाई यहाँ पर जो है प्रोग्रामर्स का आ, बहुत अच्छी तरह से ट्रेनिंग दी जाती है, जो भी आप लिखना चाहते हो आप लिख देना, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जेंगो एडमिन में जाऊँगा और अगर आप लोगों को नहीं पता मैं बता दूँ, हमने बहुत ही बढ़िया काम किया है। यहाँ पर क्या किया है हमने, पोस्ट में हमने ऐड कर दिया है टाइनी एम सी ई, यानी कि अब अगर मैं ये वाला पोस्ट खोलूँ, कौन सा पोस्ट था ये, ये था this is a new post वाला, तो मैं इसका नाम रख देता हूँ jQuery tutorial for beginners, ठीक है। और मैं इसको सेव कर देता हूँ। और jQuery में जेंगो का लोगो मैंने लगा रखा है, पता है थोड़ी सी गड़बड़ है, बट आप अपना कोड बहुत अच्छे से बनाना, इस चीज़ को जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोग जो है कर सकते हो। अब यहाँ पर कुछ गड़बड़ आ रही है, कंटिन्यू रीडिंग ऐसे लिख कर क्यों आ रहा है, इसको ज़रा चेक करता हूँ मैं। ज़रूर कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम है एच टी एम एल में, तो इसको मैं जल्दी से फिक्स कर देता हूँ मेरे ब्लॉग होम वाले पेज में। तो ये जो प्रॉब्लम आ रही है कंटिन्यू रीडिंग ऐसे लिख कर आ रहा है, मेरे हिसाब से ये कुछ हमारे इमेज में कुछ इनकंसिस्टेंसी की वजह से है, यानी कि कहीं एच टी एम एल की इनकंसिस्टेंसी है। तो मैं इसको क्या करूँगा सॉल्व करने के लिए, अभी के लिए कैरेक्टर्स को कम कर दूंगा, इसको मैं दो सौ कर दूंगा तो शायद ये उस इमेज तक पहुँचेगा नहीं, बट अगेन इसको हम लोग जो है बाद में फिक्स कर लेंगे, देख लेंगे क्या सीन है। देखो ये सही हो गया अभी, क्योंकि अगर मैं थोड़ा बहुत टेक्स्ट लूँ सिर्फ I am ji tag तक ना पहुँचूँ तब शायद ये आ, सही चल रहा है। एनीवेज जो भी है अभी जो है हम लोग इसको ऐसे ही रहने देते हैं और कंटिन्यू रीडिंग पे क्लिक करते हैं। और ये देखो यहाँ पर कंटिन्यू रीडिंग पे क्लिक किया तो what is jQuery और ये सब लिख कर आ गया है, comments, very nice blog on jQuery। मान लो आपने लिखा, सबमिट किया और यहाँ पर देखो very nice blog on jQuery आ गया। और ये जो रिप्लाई है यहाँ पर मुझे पता है एक डब्बा बनाना है, ठीक है चलेगा अभी के लिए, बहुत ही सही है। अब यहाँ पर क्या है, comment has been posted successfully. अब इस वीडियो का मुद्दा क्या है, यहाँ पर अब मैं क्या नया करना चाहता हूँ ये आप लोगों को बताता हूँ। मैं यहाँ पर सबसे पहले तो व्यूज़ लगाना चाहता हूँ ब्लॉग में कि यहाँ पर आ जाएँ कितने व्यूज़ हैं। तो मैं कुछ यहाँ पर चाहूँगा कि व्यूज़ आ जाएँ, जहाँ पर मैं टाइम कह रहा हूँ। तो अगर ये जो मेरा पैराग्राफ है जहाँ पर मैंने ये लिखा हुआ है बाय एच एफ हैरी, और उसके बाद अगर मैं चाहूँ कि इस ब्लॉग में कितने व्यूज़ हैं ये मैं डालना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा अपने ब्लॉग पोस्ट में जाकर ए एच एफ कहाँ पर है ये ढूंढ रहा हूँ अभी मैं, पोस्ट कंटेंट से पहले ये एच एफ है, और यहाँ पर मैं एक पैराग्राफ लगाऊंगा और यहाँ पर लिख दूंगा two two thirty four views, ठीक है। देखता हूँ कैसा लग रहा है ये। आ, मैं चाहता हूँ कि ये ऊपर ही आ जाए तो इसको स्पैन बना देता हूँ। स्पैन बनाता हूँ सबसे पहले तो, और उसके बाद उसको पैराग्राफ के अंदर ही ले लूँगा।
इसको स्पैन टैग बनाया, स्पैम नहीं यार, स्पैन ना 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 रे, कॉपी किया इसको मैंने, कट करूँगा इनफैक्ट, और यहाँ पर डाल दूंगा स्पैन को, और ये इसको रिलोड करूँगा तो मुझे इसी लाइन में मिलेगा। एक स्पेस देना पड़ेगा, हाँ ठीक है, एक स्पेस दे दिया यहाँ पर, एक वाइट स्पेस लगा दी, 234 व्यूज़ आ गया, ठीक है। चलो जी बढ़िया, 234 व्यूज़ मिले इस ब्लॉग को। इसको करने के और तरीके भी हो सकते हैं, यहाँ पर आप व्यूज़ का जो फैव आइकॉन है वो लगा सकते हो, आपके पास बहुत सारी चॉइसेस हैं, आप लोग आराम से जो है यूज़ करो जो भी आप लोग यूज़ करना चाहते हो। मैं भी यहाँ पर क्या करूँगा, फैव आइकॉन यूज़ ना करते हुए यहाँ पर इसको ऐसे ही रहने दूंगा, 234 व्यूज़ लिख दूंगा यहाँ पर, या फिर आप इसको ब्रैकेट में भी लगा सकते हो व्यूज़ को अगर आप चाहो तो, जस्ट you know, ताकि अच्छा लगे। कुछ इस तरह से लिख दोगे तो ये ऐसे दिखाई देगा फिर 234 व्यूज़, तो ये सही लग रहा है, ठीक है। डिज़ाइनिंग आप लोग कर लेना। अभी मुझे यहाँ पर कितने व्यूज़ हैं इस ब्लॉग पोस्ट में, उसके लिए एक वो बनाना है, क्या कहते हैं, मॉडल में चेंजेस करने हैं। तो ये जो मेरा मॉडल्स है इसमें मैं क्या करूँगा, हर पोस्ट को व्यूज़ करूँगा, उसमें व्यूज़ कर दूँगा models dot integer field, integer field, और सिर्फ इंटीजर फील्ड मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। ये मॉडल्स दो बार आ गया, कभी कभी यार इंटेलिजेंस काम नहीं करता है, पता नहीं क्यों। व्यूज़ को मैंने कर दिया यहाँ पर और व्यूज़ यहाँ पर आ चुका है। अब मैं यहाँ पर जब पोस्ट लिखूंगा तो यहाँ पर डायरेक्टली मैं पोस्ट डॉट व्यूज़ कर दूंगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा कुछ इस तरह से Post डॉट Views, और इसकी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है उसको मैं कर दूंगा क्या, उसको मैं ज़ीरो कर दूंगा, ठीक है। माइग्रेशंस मार लेते हैं, Python manage dot P Y make migrations. Migrations क्या करते हैं, ये चेंज को एक फाइल में लॉग कर देते हैं, जो जो भी चेंज मैंने किया। और जब मैं लिखूंगा Python manage dot P Y migrate, तब क्या होगा, ये एक्चुअली डेटाबेस में जाकर राइट हो जाएगा। तो अभी सारे व्यूज़ की वैल्यू ज़ीरो है, तो मैं इसको रिलोड करूंगा तो देखो ज़ीरो व्यूज़ लिख कर आ रहा है। तो मैं क्या चाहूँगा कि जब भी कोई इसको विजिट करे मेरे ब्लॉग को, यानी कि कोई भी आए यहाँ पर ब्लॉग पोस्ट में, मैं चाहूँगा कि उस ब्लॉग पोस्ट के व्यूज़ की वैल्यू को बढ़ा दिया जाए, उस ब्लॉग पोस्ट के व्यूज़ की वैल्यू को बढ़ा दिया जाए। मैं कहूँगा post dot views is equal to post dot views plus one और पोस्ट डॉट सेव, ठीक है। तो मैंने पोस्ट की जो व्यूज़ की वैल्यू है उसको बढ़ाया और कर लिया पोस्ट को सेव। तो अब मैं अगर इसको रिलोड करूँगा तो देखो वन व्यू आ गया, ठीक है। रिलोड करूँगा टू व्यूज़, फिर से रिलोड करूँगा थ्री व्यूज़। जितने लोग इसको विजिट करते जाएंगे ये व्यूज़ बढ़ते चले जाएंगे। देख रहे हो आप लोग यहाँ पर six views, seven views, eight views. यहाँ ब्लॉग में आऊँगा तो मैं यहाँ पर भी लिखना चाहूँगा कितने व्यूज़ हैं इसमें। और यहाँ पर आप लोग डिज़ाइन बना सकते हो कि भाई कंटिन्यू रीडिंग, इतने व्यूज़, इतने बजे लिखा गया था, तो वो सब आप जो है देख लेना। आर्टिकल बाय हैरी के अंदर अगर ब्रैकेट में कितने व्यूज़ हैं वो आ जाए तो मज़ा आ जाए। तो जो ब्लॉग पोस्ट है उसमें आर्टिकल बाय, यहाँ पर आर्टिकल बाय, उसके बाद मैंने यहाँ पर लिखा है ब्लॉग पोस्ट में नहीं, ब्लॉग होम में जाना है मुझे, आर्टिकल बाय कहाँ लिखा है मैंने, हाँ आर्टिकल बाय ये, और उसके बाद ब्रैकेट में मैं लेना चाहूँगा पोस्ट के व्यूज़, तो मैं कुछ इस तरह लिख दूंगा तो जितने भी व्यूज़ रहेंगे उस आर्टिकल में वो आ जाएगा। देखो एट व्यूज़, एट व्यूज़ भी लिखना था, मैंने व्यूज़ नहीं लिखा क्या? हाँ ओके, व्यूज़ नहीं लिखा मैंने। Eight views, zero views, one views. अब देखो मैंने इसको नए टैब में खोल लिया, अब मैं इसको रिलोड करूँगा तो एक व्यू आ गया इसमें। वापस से मैंने इसको खोला तो ये देखो टू व्यूज़ आ गए। तो हमने जो है व्यूज़ भी ऐड कर दिए कि भाई कितने व्यूज़ हैं। अब मैं कुछ आपको मज़ेदार बात बताऊँगा, ठीक है, एक मज़ेदार बात बताऊँगा बहुत ही। देखो क्या होता है जब आप ब्लॉग बनाते हो तो ब्लॉग जब बनाओगे तो जैसे मैंने यहाँ पर लिख कर आ रहा है वन व्यूज़, ठीक है, जेक्वेरी वाला खोलता हूँ मैं, थोड़ा अच्छा दिखता है वो। यहाँ पर लिख कर आ रहा है वन व्यूज़, ठीक है, और मैंने एक ब्लॉग पोस्ट में शायद बहुत सारे व्यूज़ भी डाले थे, वो कौन सा था, ये वाला था क्या? हाँ, नाइन व्यूज़। तो मैं इसको रिफ़्रेश करता जा रहा हूँ और देखो व्यूज़ बढ़ते जा रहे हैं। तो लोग क्या करते हैं ना, इसको खेल बना लेते हैं। लोगों को लगता है कि यार मैं रिफ़्रेश करूँगा तो मैं actually I am like creating a dent on the blog. उन्हें लगेगा कि यार अगर मान लो आपका ब्लॉग बहुत फेमस हो गया तो वो कहेंगे यार मैं इस ब्लॉग के व्यूज़ चेंज कर पा रहा हूँ, ये देखो मैंने मैंने चेंज कर दिया, मैंने चेंज कर दिया। और अगर ये कोई पब्लिक वेबसाइट है, कोई फोरम टाइप का है, या फिर कोई ऐसी चीज़ है जिस पे लोगों का अपना पोस्ट आ जाता है, यानी कि वो जो पोस्ट है वो उनसे एसोसिएट हो जाता है, तो वो कहेंगे कि यार व्यूज़ बढ़ाते हैं चलो अपने पोस्ट के, तो वो रिफ़्रेश करने लग जाएंगे, which is not good for you. वो आपके लिए अच्छा नहीं है क्योंकि वो रिफ्लेक्ट नहीं करेगा करेक्ट व्यूज़। इनफैक्ट अगर मैं यहाँ पर uh, कोई एक्सटेंशन बना दूँ जो कि रिलोड करती है, इनफैक्ट रिलोड की एक एक्सटेंशन होती है, रिलोड क्रोम एक्सटेंशन, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ तो क्रोम की एक रिलोड एक्सटेंशन आ जाएगी, extend auto refresh Chrome extension. देखो ये अभी यहाँ पर कह रहा है नॉट फाउंड, पता नहीं क्यों, but auto refresh Chrome extension. तो यहाँ पर देखो कुछ क्रोम एक्सटेंशन हैं जो कि क्या करती हैं, आपको ऑटोमेटिकली रिफ़्रेश करने में हेल्प करती हैं। हर दस सेकंड, हर दो सेकंड, हर पाँच सेकंड में आप लोग जो है रिफ़्रेश कर पाएंगे। तो ये बिल्कुल भी एक अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होगा अगर किसी ने आ, कभी इसको कुछ इस तरह से कर दिया तो क्या होगा कि आपके ब्लॉग पे लोड पड़ जाएगा, और आपका अगर कोई रिफ़्रेश करे जा रहा है बार बार तो क्या होगा, बार बार आपका डेटाबेस राइट हो रहा है और अच्छी बात नहीं है। तो लोग क्या करते हैं कि ये जो व्यूज़ हैं इनको बैकएंड में सेव कर लेते हैं और बाद में रात को एक क्रॉन जॉब रन कर देते हैं। क्रॉन जॉब क्या होता है, आपकी मशीन में जो कि प्रोसेस कंटिन्यूसली रन होती रहती है, वो एक प्रोसेस रन कर देते हैं और वो प्रोसेस क्या करती है, वो डिटरमिन करती है कि कितने व्यूज़ लेजिट हैं और कितने व्यूज़ फेक हैं। जैसे कि मान लो मेरी आईपी एड्रेस है, जो भी मेरा आईपी एड्रेस है, मान लो one two two dot two dot two dot two है, मान लेते हैं, ठीक है, जस्ट एज्यूम करो ये मेरा आईपी एड्रेस है। अब मान लो इस आईपी एड्रेस से एक मिनट में एक लाख व्यूज़ किसी ने मार दिए, तो डेफिनेटली वो व्यूज़ फेक हैं, क्योंकि ब्लॉग में कोई एक आईपी एड्रेस से इतनी बार व्यू कर ही नहीं सकता, ठीक है। और अगर एक आईपी एड्रेस से नहीं तो एक क्लाइंट से एक कंप्यूटर से व्यू नहीं कर सकता, ठीक है। तो उस तरह के सिग्नल्स को लेकर आप क्या कर सकते हैं, व्यूज़ को फिल्टर कर सकते हैं, उन एक लाख को एक View Counter करके और इंक्रीमेंट कर सकते हैं। तो इस तरह से व्यूज़ को एडजस्ट आप लोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग जो है रिलोड करते जाएं, इसको रिलोड करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, तो क्या हुआ, क्या होगा फिर, तो डेफिनेटली यहाँ पर व्यूज़ बढ़ते चले जाएंगे और बढ़ते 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 आपका पता नहीं कहाँ पहुँच जाएंगे व्यूज़, ठीक है। तो वो चीज़ करना बहुत आसान हो जाएगी। अगर किसी ने कोई प्रोग्राम वगैरह लिख दिया, थोड़ा सा शातिर हुआ, अगर कोई पाइथन वगैरह एक स्क्रिप्ट लिख दी उसने और ऊपर से मल्टी थ्रेडिंग प्रोसेसिंग लगा दी, तो क्या होगा कि आपके 9 लाख 10 लाख भी पहुंच जाएगा आराम से, ठीक है। तो वो सब अगर कोई करे कंप्यूट पावर यूज़ करके तो डिस्ट्रक्शन होगा, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि वो सब हो। अगर आप लोग एक प्रोडक्शन ब्लॉग बना रहे हैं तो इन चीज़ों का ध्यान रखना। बट अगर एक छोटा मोटा ब्लॉग बना रहे हो, जो स्टार्ट कर रहे हो, और अगर किसी ने नंबर बढ़ा भी लिया तो क्या फ़र्क पड़ता है यार, इसको 15 को 15 लाख कर दिया किसी ने तो आप उसको वापस से कुछ गिन के 17 कर देना, कहना कल 15 था आज 17 मान लेते हैं, ठीक है। दिन में 2 आते हैं एवरेज, तो उस तरह से एडजस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आप एक सीरियस ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट करते हो जो कि बिल्कुल भी इस तरह के रिस्क नहीं ले सकती, जो कि बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं कर सकती कि गलत व्यूज़ को रिप्रेजेंट अगर किया, कुछ भी गलत यहाँ पर लिखा तो इम्पैक्ट थोड़ा हाई है, तो उस, उस हिसाब से आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। वरना जो है बिल्कुल आप लोग इस तरह से ये जो मैंने बताया आपको प्रोसीजर यूज़ कर सकते हो और व्यूज़ को इंटीग्रेट कर सकते हो। अब क्या होगा कि जो पॉपुलर ब्लॉग पोस्ट है ये मैं अपना पॉपुलेट कर पाऊँगा, और पॉपुलेट मैं कर पाऊँगा कैसे, नंबर ऑफ़ व्यूज़ के हिसाब से। मैं पॉपुलर ब्लॉग पोस्ट को मैं क्या करूँगा, टॉप 3 व्यूज़ ले लूँगा। मैं जो व्यूज़ हैं उनमें से टॉप 3 ले लूँगा, और टॉप 3 लेने के बाद आ, मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ पर डिस्प्ले करा दूंगा कि भाई मेरे 3 पॉपुलर ब्लॉग पोस्ट ये हैं, और डायनामिकली वो चेंज होते रहेंगे। जैसे जैसे मेरे किसी दूसरे ब्लॉग पोस्ट में व्यू ज़्यादा आएंगे तो मेरा ये जो है ये चेंज हो जाएगा। तो एक टास्क आप लोगों को देना चाहूँगा यहाँ पर कि आप लोग ट्राई करो पॉपुलर ब्लॉग पोस्ट को यहाँ पर पॉपुलेट करना। अगर नहीं होता है तो हम लोग आने वाले वीडियोज़ में करेंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ ये चीज़ आप खुद करो। और गूगल आपके पास है, जेंगो में नई नई ए पी आईज़ आती रहती हैं, जेंगो के नए वर्जन में नई नई चीज़ें आती रहती हैं। आप लोग देखो कि ओ आर एम को किस तरह से यूज़ किया जाए जेंगो के, कि टॉप 3 आप ब्लॉग पोस्ट यहाँ पर पुल कर सको और उनको यहाँ पर डिस्प्ले करा सको। और ये कहाँ पर आएगा, आपके इंडेक्स वाले पेज में आएगा। तो आपको जाना पड़ेगा यहाँ पर होम में, और होम का जो home dot H T M L page है इसको आपको यहाँ पर जो पॉपुलर ब्लॉग पोस्ट है यहाँ पर देने हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ, एक आइडिया दे देता हूँ कि जो व्यूज़ है हमारा ब्लॉग होम जो है, ब्लॉग होम नहीं सॉरी, हमें होम वाली ऐप में आना पड़ेगा और इसके व्यूज़ को खोलना पड़ेगा। और जो हमारा होम है, मैं यहाँ पर लिखता हूँ फेच, उप्स मुझे यहाँ पर पाइथन का कमेंट लिखना है, मैंने जावास्क्रिप्ट का कमेंट लिख दिया। Fetch top 3 posts based on number of views. आपको टॉप 3 पोस्ट को फेच करना है, ठीक है। और टॉप 3 पोस्ट को फेच करके आपको कॉन्टेक्स्ट में भेजना है। तो अभी मैं कॉन्टेक्स्ट इज इक्वल टू ये कर देता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है इसको अपने हिसाब से करो। और फिर home dot H T M L में क्या होगा कि आपका वो पोस्ट आ जाएगा और आप जो है लूप करके और यहाँ पर ये डिस्प्ले करा पाओगे, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ ये चीज़ जो है आप लोग खुद करो, ओके। सो आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी और आप लोग जो है बहुत ही ईजिली अब ये जो iCoder Blog है इसके डायनामिक्स को समझ गए होंगे, कैसे हमने क्या चीज़ बनाई है ये आप समझ गए होंगे। और अगर आप लोगों ने यहाँ तक देखा है, ये कोर्स इतना देखा है, तो I am sure कि आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट एक्सेस कर ही ली होगी और बुकमार्क कर ली होगी यहाँ क्लिक करके, और यहाँ क्लिक करके सेव कर ली होगी। सो गाइस ये रही हमारी प्लेलिस्ट जिसको आप लोगों को करना है एक्सेस। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं किया एक्सेस तो, तो इसको ज़रूर ऊपर बुकमार्क कर लेना क्लिक करके, और सेव भी कर लेना यहाँ पर क्लिक करके। और इस वीडियो को यार लाइक ज़रूर कर देना अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं किया। इससे मेरी जो एनर्जी है वो बढ़ती है वीडियोस बनाने के लिए। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.